हेलो एबरिवन कैसे हैं आप सब लोग चलिए आज की हमारी रेस्पी है पोहा तो चलिए बनाते हैं पोहा बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक पैन ले लिया है पैन गरम हो जाएगा उसके बाद हम उसमें हलका सा ओल डालेंगे बहुत ही ज़रा सा आप चाहें तो ओल ना भी हमने गरम हो जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे घान गरम हो जाएगा उसके बाद हम इसमे में टालेंगे प्याज यह आप देख सकते हैं, हमने प्याज ढल दिया, इसमें हलका ब्राउनेश करेंगे उम प्याज को बहुत जादा नहीं, बट हलका हम इसे फ्राइब करेंगे चैनल को भी तक समस्क्राइब नहीं कर जा है तो समस्क्राइब कर दिजEr, लाइक कर दिजे और कमेंज करें भी जड पटाला है हमने एक तार राइस ने प्रह जाते है रहा है यह हलका इससे मौश्चर मिलता है तो यह अच्छा टीस्ट करते है। तो इस कुछ नहीं होगा हुआ कि आप ड़ campus yeah यह हो गया है तो अब हम क्या करेणा अब हम इसमें यह प्याज देख सकते के हलका हो यह हो घाल के देखस किए रभाब मिसमें डाल देते हैं आलू आप हलका चोटा-चोटा पीसे काट लिएगा बहुत जादा मोटा आलू नहीं काटना है चोटे-चोटे पिसस में काट लाया है ताकि अच्छी तरीके से पक जाए आप देख सकते हैं यह आलू हम पकने तक का वेट करेंगे इसमें आलू पकने के बाद ही हम कुछ इसमें एड करने वाले हैं तो हम नमक हलका सा डाल देते ह इसमें नमक डालने से थोड़ा आलू टमाटर यह अच्छी से बग जाती है लाल मिर्च पाउडर यूज़ कर रहा है हल्दी यूज़ कर है धनिया पाउडर है अप चाहें तो मैगी मसाला भी डाल सकते मैगी मसाला डालने से भी बहुत अच्छी डिश चाता है तो यह सारी तो अब हम इसे थोड़ी दिर अच्छे से पका लेते हैं जाब देख सकते हैं इसको हम पकने तक का वेट करेंगे थोड़ा बीच-विच में चलाते रहेगा आप लोग इसे पख जाएगा उसके बाद हम इसमें टमाटर रड़ करेंगे यह आप देख सकते हैं और अल्रेडी नमक है इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है टमाटर इस लिगल जाएगा यह टमाटर पकने तक हम वेट करेंगे टमाटर भी हो जाएगा उसके बाद ही हम इसमें कुछ और आड़ करने वाले हैं यह देख सकते हैं आप टमाटर फ्राई हो रहा है सारी चीज़े अल्मूस्ट हो कोई चीज तो आप बदाई आप इसमें क्या एट करने वाले हैं आलू को थोड़ा देख भी लिजेगा आप लोग की हो गया है या नहीं क्योंकि कभी कभी क्या होता ना कच्छे आलू में भी हलका कच्छा ही रहता है तब टमाटर डालने से ना अच्छे से आलू पक नहीं बता है तो आप थोड़ा ध्यान दीजेगा शिश का यह हम इसमें पोहा डाल रहे हैं पोहा हलका भीगा लिजेगा आप एक बर धुल लिजेगा उसके बाद ही यूज करीगा और जादा मोटा हो तो उसे थोड़ी देल रग भी दीजेगा उसका पानी निकाल के बट नहीं अब देख सकते हैं पोहा एक बर धुलने के बाद हमने इसमें डाल दिया है अब इसे बहुत ही अच्छी तरीके से हम चला लेते हैं सारी चीजे पक चुकी हैं उसके बाद ही हम पोहा एट करेंगे और इसे बहुत अच्छी तरीके से हम चला लेंगे ताकि सारी जगा अच् वी था लिटाटी सिंपल रेस्पी है ये देख सकतें हैं है बिल्कुल हो चुका है तो मुंफली जो हम निस टार्टिंग में ही फ्राई का रहा था ना हलका रोस्ट का रहा था हमने वो समें डाल देख Expand पोहा बिल्कुल रेडी हो चुका है तो अब हम भी काम करते हैं इसे सर्फ भी कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं रेस्पी बिल्कुल रेडी है थोड़ा नमकीन वगेरे डाल लेजेगा चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें थैंक यू